Good morning to B.El.Ed first year students. आज हम आपका नया चैप्टर राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968, national policy of education 1968 start करने जा रहे हैं। जैसा कि हम जानते हैं, उन्नीस सौ चौंसठ छाछठ में कोठारी आयोग ने अपने जो रिपोर्ट है, अपना सुझाव, वो भारत सरकार को 29 जून उन्नीस सौ छियासठ को प्रस्तुत किया था। और लगभग इसके नौ महीने बाद भारत सरकार ने 5 अप्रैल 1967 में संसद के सदस्यों की एक समिति का गठन किया था। इस समिति ने कोठारी कमीशन के समस्त सुझावों पर विचार करने के बाद संसद के शीतकालीन सत्र में 1968 में अपना जो प्रतिवेदन है, अपनी रिपोर्ट, उसको संसद के समक्ष प्रस्तुत किया था। ये समय था 24 जुलाई और 1968 में भारत सरकार ने जो समिति ने सुझाव या जो अपना रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, उसको 24 जुलाई 1968 को भारत सरकार ने स्वीकार कर लिया था। तो हम इसमें देखते हैं कि इन्होंने कौन-कौन से जो रिपोर्ट में अपनी मुख्य बातें हैं वो कौन-कौन से किन-किन विषयों पर प्रस्तुत की थी। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ के मूल तत्व, इन्होंने किन-किन बिंदुओं पर विशेष रूप से जोर दिया था कि शिक्षा व्यवस्था में इस प्रकार से इन बिंदुओं को लागू किया जाना चाहिए। सबसे पहले इन्होंने बताया था शिक्षा राष्ट्रीय महत्व का विषय है। तो शिक्षा जो है वो राष्ट्रीय महत्व का विषय है, अर्थात हमें या देश को या भारत सरकार को शिक्षा के महत्व को राष्ट्र स्तर पर स्वीकार किया जाना चाहिए और उसी के अनुरूप जो भी निर्णय लिए जाएं, जो भी कदम उठाए जाएं, उसी के अनुरूप उठाए जाने चाहिए। तो इस प्रकार से इनका एक ये मुख्य बिंदु रहा या मुख्य सुझाव रहा है। इसके बाद इन्होंने कहा कि शिक्षा की व्यवस्था केंद्र एवं राज्य सरकारों के संयुक्त उत्तरदायित्व है, यानी शिक्षा की व्यवस्था करना ये केंद्र और राज्य सरकार दोनों की समान जिम्मेदारी है। अपने अपने स्तर के आधार पर दोनों शिक्षा व्यवस्था को अपने क्षेत्र, अपने अपने क्षेत्र में राज्य सरकारें लागू करें और उसके लिए जो भी उचित सहायता या उचित सुझाव या जो भी चीज़ें हैं वो केंद्र सरकार राज्य सरकारों को उपलब्ध कराएगी, या धनराशि, जो भी चीज़ें इससे संबंधित हैं वो सारी समस्त चीज़ें। इसके बाद है शिक्षा पर केंद्रीय बजट का छः प्रतिशत व्यय किया जाएगा। तो <clears throat> ये भी बताया गया, स्पष्ट किया गया कि शिक्षा पर जो केंद्र का बजट आता है वो उसकी संपूर्ण बजट के जो छः प्रतिशत भाग है वो शिक्षा पर व्यय किया जाना चाहिए। संपूर्ण देश के लिए ten plus two plus three की शिक्षा संरचना लागू की जाएगी। तो ये भी एक सुझाव दिया गया कि संपूर्ण देश में शिक्षा में ten plus two plus three की शिक्षा संरचना लागू की जाएगी।
मतलब टेन यानी हाई स्कूल लेवल की शिक्षा, टू यानी कि इंटर लेवल और थ्री उच्च स्तरीय यानी स्नातक लेवल की जो शिक्षा है। इसके बाद अनिवार्य एवं निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था की जाएगी। तो अनुच्छेद 45 के अंतर्गत जो हमारे देश में शिक्षा के विषय में प्रावधान था कि देश के सभी बच्चों को जिनकी उम्र 6 से 14 वर्ष के आयु के मध्य में है, उनको अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा प्रदान की जाए। तो इन्होंने कहा कि हमें इसको उचित ढंग से, इसको प्रभावशाली ढंग से लागू किए जाने की आवश्यकता है। माध्यमिक शिक्षा का विस्तार एवं उन्नयन किया जाएगा। जो माध्यमिक स्तर की जो शिक्षा है, उसका विस्तार और उन्नयन किया जाएगा ताकि बच्चे जो है इस स्तर की शिक्षा के आधार पर अपना व्यावसायिक भविष्य बनाने में भी सक्षम हो सकें। अगला है माध्यमिक स्तर पर त्रिभाषा सूत्र लागू किया जाएगा। त्रिभाषा सूत्र यानी कि एक क्षेत्रीय भाषा, एक राष्ट्रीय भाषा और एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर की भाषा। तो इस प्रकार से त्रिभाषा सूत्र लागू किए जाने का सुझाव भी दिया गया। भारतीय भाषाओं का विकास किया जाएगा। जो भारत, जैसा कि हम जानते हैं, भारत विविधताओं भरा देश है और भारत के अलग अलग प्रांतों में अलग अलग राज्यों में अलग अलग तरह की भाषाएँ बोली जाती हैं। तो जो इस प्रकार की भाषाएँ हैं, उनको भी विकसित शिक्षा के माध्यम से करने का प्रयास किया जाएगा। प्रथम दस वर्षीय शिक्षा में कार्यानुभव एवं राष्ट्रीय सेवा को अनिवार्य किया जाएगा। जो प्रथम दस वर्ष की शिक्षा है, उसमें इस प्रकार की शिक्षा का स्वरूप होगा जिसमें कार्यानुभव बच्चों को प्राप्त हो सकेगा ताकि वो अपना व्यावसायिक भविष्य जो है, अपना फ्यूचर में डेवलप करने में, मेंटेन करने में उनको वो हेल्पफुल होगा। इसके अलावा राष्ट्रीय सेवा की भावना भी उनके अंदर विकसित की जाएगी। इस प्रकार की शिक्षा व्यवस्था प्रथम दस वर्षीय स्तर की जो शिक्षा व्यवस्था उसके अनुरूप लागू की जाएगी। प्रतिभावान छात्रों की पहचान की जाएगी। जो प्रतिभाशाली छात्र हैं, जो प्रतिभावान छात्र हैं, ऐसे छात्रों की पहचान की जाए ताकि वो उनकी प्रतिभा का उनके हित के लिए और राष्ट्र के हित के लिए सही प्रकार से उसका लाभ उठाया जा सके और इससे जो है छात्र और समाज, देश सभी का लाभ होता है, उस, उसको उनकी प्रतिभाओं के साथ न्याय होता है। तो इस प्रकार से प्रतिभावान छात्रों की पहचान करके उनको अलग से उचित गाइडेंस प्रदान किया जाए और उचित शिक्षा व्यवस्था उनके लिए प्रोवाइड कराई जाए। विश्वविद्यालय शिक्षा का प्रसार एवं उन्नयन किया जाएगा। जो विश्वविद्यालय स्तर की जो शिक्षा है, उच्च स्तर की जो शिक्षा है, उसका भी प्रसार किया जाए एवं उसका भी विकास किया जाए, उसके भी स्तर में वृद्धि की जानी चाहिए।
कृषि, व्यावसायिक, तकनीकी एवं इंजीनियरिंग शिक्षा की विशेष व्यवस्था की जाए। तो इस प्रकार से इन्होंने कृषि के संदर्भ में व्यावसायिक और तकनीकी इंजीनियरिंग शिक्षा को भी प्रोत्साहित किए जाने की बात कही है। विज्ञान और वैज्ञानिक अनुसंधानों पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। तो विज्ञान और जो रिसर्चेज हैं, साइंटिफिक रिसर्चेज हैं, उन पर भी विशेष रूप से ध्यान दिए जाने की बात इन्होंने अपने प्रतिवेदन में की है। उच्च स्तर की पाठ्य पुस्तकों का निर्माण किया जाएगा। जो पाठ्य पुस्तकें हैं उनका लेवल जो है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए, स्टैंडर्ड लेवल की पाठ्य पुस्तकें डेवलप होनी चाहिए। इस प्रकार से शिक्षकों को उसके लिए उचित ट्रेनिंग भी दी जाए और जो विद्वान शिक्षक हैं उनको इस काम के लिए प्रोत्साहित किया जाए और उन्हें इसकी आर्थिक सहायता भी दी जानी चाहिए। तो इस प्रकार से उच्च स्तर की पाठ्यपुस्तक को के निर्माण के लिए भी इन्होंने अपने सुझाव या अपना सजेशन जो है इन्होंने दिया है। परीक्षा प्रणाली में सुधार किया जाएगा। जो परीक्षा की जो प्रणाली है या परीक्षा की जो कंडीशन, एग्ज़ाम कंडीशन जो चल रही थी उसमें भी सुधार करने की बात इन्होंने कही और एग्ज़ाम जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा विश्वसनीय और वैध होना चाहिए, रिलायबल एंड वैलिड होना चाहिए। और इन्होंने एक सुझाव दिया कि परीक्षा में श्रेणी यानी कि डिवीज़न के जगह पर इसमें ग्रेड देने का सुझाव भी दिया गया है। <clears throat> अगला बिंदु है, शिक्षकों के स्तर और शिक्षक प्रशिक्षण में भी सुधार किया जाएगा। तो इस प्रकार से शिक्षकों के स्तर के लिए इन्होंने अनेक प्रकार से जो आर्थिक आधार पर सुझाव प्रस्तुत किए हैं, जिसे शिक्षकों का स्तर बेहतरीन या अच्छा हो सके, ऊपर उठ सके और शिक्षक प्रशिक्षण के लिए जो टीचर ट्रेनिंग कार्यक्रम भी जो है वो उसमें भी सुधार किए जाने की आवश्यकता है। जो जो भारत में टीचर ट्रेनिंग कार्यक्रम चल रहे हैं उसमें भी उसमें सुधार करने के लिए, प्रशिक्षण के लिए उसको मॉडिफाई करने के भी सुझाव इन्होंने दिए हैं। छात्र कल्याण योजनाएँ बनाई जाएँगी। इस प्रकार की योजनाएँ बनाई जाएँ जो छात्र के लिए कल्याणकारी हों। इसमें कैंटीन या निःशुल्क भोजन, मध्याह्न निःशुल्क भोजन भी कुछ इस तरह के सुझाव भी इन्होंने दिए हैं। छात्रों के लिए खेलकूद की उत्तम व्यवस्था की जाएगी। छात्र हित के लिए जो है वो खेलकूद के लिए या छात्रों के शारीरिक विकास के लिए खेलकूद या उससे संबंधित जो भी उपकरण है उसकी उचित व्यवस्था की जाने का सुझाव भी इन्होंने अपने प्रतिवेदन में दिया है। प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम को गति प्रदान की जाएगी। जो एडल्ट एजुकेशन प्रोग्राम है, जो लोग किसी कारणवश औपचारिक शिक्षा अपने समय पर पाने से वंचित रह गए, उनके लिए भी इन्होंने शिक्षा कार्यक्रम चलाए जाने के लिए सुझाव दिए हैं। संपूर्ण शिक्षा द्वारा भारतीय समाज का आधुनिकीकरण किया जाएगा। इस प्रकार से शिक्षा इस प्रकार की हो कि भारतीय समाज का जो है वो उसको, उसका आधुनिकीकरण किया जा सके।
शैक्षिक अवसरों की समानता की प्राप्ति की जाएगी। तो जो भारत में अनेक प्रकार से विभिन्नताएँ हैं, धर्म, जाति, लिंग, स्थान, भाषा या अन्य बहुत सारे आधार हैं, उन आधारों को दरकिनार करते हुए सभी लोगों को शैक्षिक अवसरों की उचित समानता प्रदान की जानी चाहिए। इस प्रकार से इनके ये जो समिति ने जो अपने सुझाव प्रस्तुत किए थे केंद्र सरकार के सामने और इसको जो है सरकार ने मान लिया था उन्नीस सौ अड़सठ में। <clears throat> तो यही कुछ ये बिंदु थे और इस चैप्टर को फिर हम यहीं पर कंप्लीट करते हैं और आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा और अगर किसी को कोई कंफ्यूजन हो तो हमसे कॉल करके इसके बारे में बात कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।